चारा घोटाला से जुड़े डोरंडा कोषागार से करीब एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी के मामले में सीबीआई कोर्ट ने लालू प्रसाद यादव के खिलाफ समन जारी किया है। गुरुवार को लालू प्रसाद का बयान दर्ज होना है। लालू यादव के अधिवक्ता अनंत विज से बातचीत की संवाददाता विनीत उपाध्याय ने।
जुड़े RC forty seven A oblique ninety six Doranda कोषागार के अवैध निकासी के मामले में कल लालू प्रसाद यादव सीबीआई कोर्ट में उपस्थित होंगे और जब लालू प्रसाद यादव सीबीआई कोर्ट में उपस्थित होंगे तो क्या कुछ कोर्ट की प्रोसीडिंग रही है जानने के लिए हमारे संग इस वक्त लालू प्रसाद यादव के अधिवक्ता अनंत जी मौजूद हैं। अनंत जी, कल लालू प्रसाद यादव जी को कोर्ट ने समन जारी करके बुलाया है, क्या कुल, कल की प्रोसेस होगी कोर्ट में जब लालू प्रसाद यादव आएंगे?
देखिए, ये 313 का बयान के लिए 313 का बयान जो होता है वो अभियुक्त से कोर्ट लेती है, तो अभियुक्त वो से वो जो भी सवाल जवाब न्यायालय के द्वारा किया जाएगा उसका वो जवाब देंगे। जनरली 313 में यही होता है कि एविडेंस जब कंप्लीट हो जाता है, किसी केस में गवाह कंप्लीट हो जाता है तो उनका बयान लिया जाता है और गवाह से जो भी चीज़ निकल के आया है, टोटल एविडेंस में जो भी चीज़ निकल के आया है, उसी से वो, उसी से को रिलेटेड क्वेश्चन वो कोर्ट के द्वारा पूछा जाएगा कि आपके खिलाफ ये जो भी आरोप है, जो भी आएगा। अभी उस पर डिटेल पे जाना उचित नहीं है, हम लोग तो कल कोर्ट के बाद उस पर ये जाएंगे।
तो इस स्पेसिफिक केस में क्या आरोप लगे हैं लालू जी पर?
देखिए, लालू जी चूंकि उस वक्त जो भी फ्रॉडलेंट विड्रॉवल हुआ है, करीब एक सौ उनचालीस करोड़ का R C forty seven A of ninety six में हुआ है। चूंकि इससे पहले जो भी केस है, ये तो केस एक ही था, एक ही जगह का था, मगर उसको अलग-अलग केस किया गया, सारे ट्रेजरी का अलग केस किया गया, तो उस पर अब डिटेल पे नहीं जाना चाहिए। अभी फिलहाल हम लोग R C forty seven A of ninety six की जब बात करते हैं तो ये डोरंडा ट्रेजरी का है, एक सौ उनचालीस करोड़ का टोटल मामला है। चूंकि लालू जी पे स्पेसिफिक एलिगेशन कुछ आता नहीं है किसी केस में, लेकिन वो फाइनेंस मिनिस्टर और सीएम रहे हैं उस पीरियड में, बस इसीलिए उन पे, पे जो भी दोषारोपण किया जाता है कि आप एक गार्जियन रहते हुए आपने ध्यान नहीं दिया और आपके सामने सारा चीज होता गया, सारा घोटाला होता गया और आपने इस पे ध्यान नहीं दिया।
जो अभियुक्त हैं उनकी स्थिति क्या है? चार्जशीट लगभग लगभग 180 लोगों पर किया गया था, लेकिन वर्तमान में कितने लोग ट्रायल फेस कर रहे हैं?
देखिए, चार्जशीट जहां तक ध्यान में आ रहा है कि एक सौ अस्सी लोगों पे किया गया था, लेकिन अभी कुछ दिन पहले जब कोर्ट, कोर्ट ने बुलाया था कि सारे लोगों को देखे कि कितने लोग इस पर ट्रायल फेस कर रहे हैं, तो तकरीबन एक सौ बीस लोग आए थे। लेकिन अभी जहां तक बयान दर्ज कराया गया है उसके बाद भी कुछ लोग, उस दौरान भी कुछ लोगों की मृत्यु हुई है, तो अभी मेरे ख्याल से लगता है एक सौ बारह, एक सौ पंद्रह अभियुक्त टोटल होंगे जो कि ट्रायल में होंगे।
सवाल तैयार किए हैं जो लालू प्रसाद यादव जी से कोर्ट करेगा, तो उसके लिए आप लोगों ने बचाव की तैयारी कर ली है?
देखिए, ये सवाल जो है वो तो डायरेक्ट लालू प्रसाद जी से ही पूछा जाएगा और अभी हम लोगों को भी ध्यान में नहीं है कि कितना सवाल पूछा जाएगा। ये।
लालू प्रसाद यादव का सीधा इंटरेक्शन होगा, कोर्ट के सवालों का जवाब अब लालू प्रसाद यादव जी को देना है। तो ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि गुरुवार की सुनवाई के दौरान जब लगभग दो सालों के बाद लालू प्रसाद यादव कोर्ट रूम में उपस्थित रहेंगे तो कोर्ट रूम का क्या नजारा होगा। अपने सहयोगी राजा के साथ विनीत उपाध्याय, News11 Bharat, रांची।